हाँ जी, तो हम चैप्टर नंबर फाइव का स्टार्ट करते हैं। उसके पहले मैं एक बात आपको बता देता हूँ दैट अपना ऑप्शन चेन या फिर जो आप बोलते हो ओपन इंटरेस्ट, दोनों एक ही चीज़ है। ओपन इंटरेस्ट ऑप्शन चेन में दिखता है। ऑप्शन चेन को एनालाइज करके आप ये पता कर सकते हो कि शायद मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा। तो आप मुझे थोड़ा टाइम दीजिए, मैं आपको ज़रूर वो चीज़ अच्छे से सिखाऊंगा। There is no no doubt about it, कोई डाउट ही नहीं है। But you know before we move and हम लोग चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट करें, एक्चुअली क्या हुआ ना, हम लोगों ने चैप्टर नंबर थ्री और चैप्टर नंबर फोर जो है वो इतना डेप्थ में पढ़ा है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं चैप्टर नंबर फाइव की जो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। ठीक है, तो जो चीज़ें हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं मैं उसका एक बार क्विक वॉक थ्रू दूंगा आपको इस वाले सेशन में। और अगले सेशन से हम पता है क्या चीज़ें सीखेंगे, हम सीखेंगे कि फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में हेजिंग करते हुए ट्रेड कैसे करना चाहिए। ठीक है, तो मैं चाहता हूँ कि नेक्स्ट सेशन के पहले आप एक तो अपना पूरा बैकलॉग क्लियर कर लो, नंबर वन। नंबर टू, अगर आपको इस पॉइंट ऑफ टाइम पर थोड़ा सा भी कोई डाउट रह जाता है कि फ्यूचर्स क्या है, ऑप्शंस क्या है, दिस इज द टाइम कि आप उसको रिपीट करो और अगले सेशन के पहले पहले आप पूरे रेडी हो जाओ। तो अपन फटाफट एक बार गो थ्रू करते हैं। चैप्टर नंबर फाइव जो है वो कैसा है, थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है। I would say ये NISM का एक मोटा हाथी है, जिसके कोई मार्क्स वार्क्स मिलने नहीं है, टेन परसेंट का वेटेज है इसका। ठीक है, बट ये बहुत बड़ा चैप्टर है। चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है स्ट्रैटेजीज, कि कुछ स्ट्रैटेजी बनाएंगे using what? Using equity futures and equity option. Sir ये जो स्ट्रैटेजीज अपन बनाएंगे इसका क्या मतलब होता है, मतलब स्ट्रैटेजी बनाने का क्या मतलब होता है? यानी मैंने एक फ्यूचर खरीदा और एक ऑप्शन खरीदा, अब मैं ये दोनों साइमल्टेनियसली लेके ट्रेड करूंगा, मेरे ट्रेड में दोनों चीजें साइमल्टेनियसली रहेंगी। तो ये मैंने एक स्ट्रैटेजी बना दी। ठीक है, अगर मैं आपको लाइव दिखाऊं तो आप मेरे साथ चलिए and I will show you the live thing. हाँ जी, तो मैं क्या करा, मैंने ऑप्स्ट्रा डिफाइनेज ओपन करा है अभी आपके सामने। मैं स्ट्रैटेजी बिल्डर पे जा रहा हूँ और मुझे ऐसा लगता है, मान लीजिए मैं ट्रेडिंग व्यू ओपन करता हूँ एंड ट्रेडिंग व्यू में आई ओपन आईटीसी, नॉर्मल एक आईटीसी का चार्ट ओपन करता हूँ, डेली चार्ट में ओपन करता हूँ आईटीसी का। आ, कोई भी स्टूडेंट होगा जिसको थोड़ा बहुत चार्ट रीडिंग आता है या फिर आपने अपना टेक्निकल एनालिसिस का वर्कशॉप लिया हुआ है, तो बच्चा भी देख के बता देगा कि भैया ये तो फ्लैग बन रहा है, ठीक है, ये तो मतलब एक प्योर फ्लैग जैसे ही बन रहा है, और ये अगर ब्रेकआउट देता है मेरे लिए इजी पीजी 91 पॉइंट्स का ब्रेकआउट है। 91 पॉइंट्स का ब्रेकआउट है मतलब अगर यहाँ से ब्रेकआउट देता है और 91 पॉइंट से ऊपर जाता है, मतलब 580 का टारगेट मुझे दिख रहा है। समझना, this is not a recommendation, never trade basis this, खत्म हो जाओगे आप पूरी तरीके से। तो मान लो मेरा एक ओपिनियन है कि भाई ये जो फ्लैग है, ये फ्लैग की जो पोल होती है उतना ही ये ऊपर और जा सकता है, which is which is there in it's a science. ठीक है, तो ये हो सकता है कि ये ये जो स्टॉक है ये आगे फ्यूचर में बढ़े।
अब मुझे इसको ट्रेड करना है। देखो अगर 499.25 रुपीस का एक स्टॉक है और एक स्टॉक अगर खरीदना है तो पूरे पैसे टेबल पे रखने 499। मुझे पूरे पैसे टेबल पे नहीं रखने हैं। मैं क्या करूंगा, मैं इसका फ्यूचर्स ट्रेड करने की कोशिश करूंगा। अब आईटीसी के जो फ्यूचर का लॉट है वो 1600 का है, इसका मतलब 1600 शेयर्स में आप एट अ टाइम पोजीशन बनाते हो अपनी, ठीक है। जब आप 1600 शेयर्स में अपनी पोजीशन बनाओगे तो आपको कितना पैसे की रिक्वायरमेंट होगी, 1600 into five hundred, that is close to 8 lakh rupees. मेरे पास 8 लाख रुपया नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, मैं फ्यूचर में पोजीशन खड़ी करता हूं। मैं क्या करता हूं, यहां पर लिखता हूं आईटीसी, ठीक है, this is ITC and ITC का फ्यूचर्स है, फ्यूचर्स अपन बाय करते हैं 500.4 रुपीस पे मैंने पोजीशन ऐड करी। अब आप देख रहे हो, मतलब अगर मैं इतने ही शेयर्स कैश में खरीदता, ठीक है, तो मेरा जो अमाउंट लगता वो 8 लाख रुपए लगता। अभी सिर्फ 1.5 लाख में काम हो गया, मतलब मैंने 1.5 लाख रुपए जेब में से लगा के 1600 शेयर्स में पोजीशन बना ली है। अब एक रुपया अगर ये बढ़ता है तो मेरे को 1600 रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन यहां पर एक दिक्कत है। क्या दिक्कत है कि ये लॉस भी अनलिमिटेड है, प्रॉफिट भी अनलिमिटेड है। मेरे को ये नहीं करना है, मेरे को करना है कि मेरा लॉस जो है वो लिमिट हो जाए, लॉस में लिमिटेशन आ जाए। तो इसका मतलब ये है कि अगर मुझे लॉस रिकवर करना है, ठीक है, तो इसके लिए मुझे एक इंश्योरेंस खरीदना पड़ेगा। देखो सिंपल सी बात है, अगर ऊपर जाने में कोई डर है क्या मेरे को कि अगर स्टॉक ऊपर नहीं चला जाए बहुत ज़्यादा, कोई 20%, नहीं, कोई डर नहीं है, मैंने तो खरीद के बैठा हूँ, ठीक है। अभी भी अगर आप देखोगे फ्यूचर की probability of profit is just 45% है ना, 55% चांस है कि आप इसमें भी लॉस में रहोगे। तो मुझे ऊपर जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई वरी नहीं है, कोई डर नहीं है। मुझे प्रॉब्लम कहाँ पर है, जब मेरा स्टॉक नीचे जाएगा तब मेरे को प्रॉब्लम है। तो ठीक है, अगर नीचे जाता है तो उसके लिए इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद लेंगे, ठीक है। तो कौन सी इंश्योरेंस, कौन सी इंश्योरेंस पॉलिसी ऐसी होती है कि स्टॉक अगर नीचे जाएगा तो आपको बेनिफिट देगी और ऊपर जाएगा तो कोई बात नहीं, सिर्फ आपका छोटा मोटा प्रीमियम डूब गया, that is put option. तो what I will do is, मैं आईटीसी का 500 का पुट ऑप्शन भी खरीद लेता हूं। मैंने बाय कर लिया, ऐड पोजीशन करी, मैंने आईटीसी का 500 का पुट ऑप्शन खरीदा। कितने का चल रहा है अभी, पांच रुपए पैंतालीस पैसे। तो मैंने पांच रुपए पैंतालीस पैसे पे, पांच रुपए पैंतालीस पैसे देके, समझना जो प्रीमियम है मेरी, वो प्रीमियम इंश्योरेंस प्रीमियम देके मैंने ये इंश्योरेंस ले लिया कि अगर आईटीसी का शेयर पाँच सौ रुपये से नीचे जाता है, ठीक है, तो आप मुझे उसका डिफरेंस अमाउंट पे करोगे। तो अब मैंने क्या करा पता है, अब मैंने समझना, मैंने फ्यूचर कितने में खरीदा है, पाँच सौ रुपये में ही खरीदा है। अगर 500 से नीचे जाता है तो क्या मेरे को पूरा पैसा मिल जाएगा क्या? मैंने उसके लिए पॉलिसी खरीद के रखी है, ठीक है। अगर मान लो ये 500 का 500 ही रह जाता है एक्सपायरी तक, 29 अगस्त तक, 9 दिन है अभी, तो क्या मेरे को कोई नुकसान नहीं होगा? नहीं, कोई नुकसान नहीं होगा। देख इसमें तो कोई नुकसान नहीं होगा, फ्यूचर है, अगर 500.4 पे बंद होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये जो पांच रुपए पैंतालीस पैसे ये पूरे डूब जाएंगे क्योंकि इंश्योरेंस प्रीमियम ले रखी है। लेकिन इसको लेने के कारण जो मेरा अनलिमिटेड लॉस था, क्या अब वो लॉस डिफाइन हो गया है क्या कि 9360 रुपीस का ही लॉस हो सकता है आपको एक लॉट पे? समझ रहे हो आप? 1600 शेयर पे भले ये शेयर अगले दिन 25% नीचे खुल जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, समझ रहे हो? आठ, अभी चार सौ रुपये का शेयर है, पाँच सौ रुपये का शेयर है, कल ये अगर साढ़े तीन सौ रुपये भी ओपन हो जाता है, गवर्नमेंट ने सिगरेट्स पे बहुत बड़ी ड्यूटी लगा दी, मान लो ऐसा हो जाए, आईटीसी के पांच होटल्स में एक साथ आग लग गई, ऐसा कुछ बड़ी न्यूज़ आ जाए और ये स्टॉक बीस परसेंट नीचे गिर जाए अगले दिन खुलते से ही, आप समझ रहे हो अगर ये सौ रुपये से नीचे गिरता है कल, तो आपको खड़े खड़े एक लाख साठ हजार का नुकसान हो जाएगा। दूसरी चीज, अगर आपको याद हो तो जब मैंने फ्यूचर लिया था तब मैंने एक लाख चालीस हजार रुपए का मार्जिन पे किया था, लेकिन जब मैं फ्यूचर के साथ ऑप्शन भी ले रहा हूं तो चूंकि मेरी रिस्क जो है वो न्यूट्रलाइज हो गई एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद जाके, जो रिस्क का पे ऑफ ग्राफ है, देखो अब रिस्क कम नहीं हो रही ना, वही nine thousand nine hundred, nine thousand nine hundred के आसपास ही है, ठीक है। तो मेरा मार्जिन अमाउंट भी कम हो गया। अब वो मेरे को सिर्फ चौंतीस लाख चौंतीस हजार रुपए देके ये पूरी पोजीशन लेने दे रहा है। क्यों ऐसा कर रहा है सर? अगर मैं इसको हटा देता हूं, एक मिनट समझना, मैं इसको एक काम करते हैं, क्लोज करते हैं और इसको अनटिक कर देते हैं। अगर मैं इसको अनटिक कर देता हूं कि मान लो मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है, तो अब देखो पे ऑफ ग्राफ कैसा है। आप ये देखो कि मार्जिन रिक्वायरमेंट क्या है। The moment I tick this, आप देख रहे हो एक तो मार्जिन रिक्वायरमेंट बंद हो गई, कम हो गई, क्योंकि उसको पता है कि मैं मैक्सिमम लॉस ही नौ हज़ार का करूंगा, उससे नीचे का लॉस। सर क्या ये चीज़ प्रैक्टिकली अप्लीकेबल होती है क्या? आपका डाउट यही आ रहा होगा बस मैक्सिमम, क्या ये चीज़ प्रैक्टिकली अप्लीकेबल होती है क्या? ये मैंने पोजीशन बना के रखी हुई है आप लोगों के लिए। मैंने क्या करा है, मैंने four ninety nine point two five rupees में, मैं अगेन फिर बता रहा हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक पर्पस के लिए। आपको ऐसा लग रहा है कि आप होशियारी मार लोगे और आप ये पोजीशन में you know मैं भी साथ में खेल लेता हूँ, मज़ा आ जाएगा, never do that, never ever do that, ठीक है, कभी भी नहीं करना ये चीज़। आप देख रहे हो मैंने four ninety nine point two five rupees पे दस लॉट लिए हैं, एट थाउजेंड, सॉरी पाँच लॉट लिए हैं, ठीक है, फाइव लॉट्स लिए, सिक्सटीन हंड्रेड का एक लॉट है, पाँच लॉट लिए, आठ हज़ार शेयर। लेकिन मैंने उसके अगेंस्ट में आठ हज़ार क्वांटिटी में पाँच सौ रुपये का पुट भी ले रखा है। तो अब देख रहे हो आप अभी क्या हो रहा है, मेरे को ग्यारह हज़ार छः सौ रुपये का प्रॉफिट जो है वो फ्यूचर से हो रहा है और तेरह हज़ार छः सौ रुपये का जो नुकसान है वो पुट से हो रहा है, और मेरा नेट लॉस जो आ रहा है वो दो हज़ार माइनस में चल रहा है। अब आप बोलोगे आप इतने बड़े सवा शेर बन रहे हो, ये कौन सी चीज़ है? अगर आज आप मान लो सिर्फ ये पुट नहीं लेते, if you chose not to enter into this put position, तो आपका प्रॉफिट ग्यारह हजार होता सर, बिल्कुल सही बात है, लेकिन रात को नींद नहीं आती ना। अभी मुझे पता है कि मेरा जो लॉस है वो मैक्सिमाइज है, कि मेरा लॉस उतना ही होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। अपन एक काम करते हैं, अपन ये स्ट्रैटेजी को स्ट्रैटेजी बिल्डर में लगा के देखते हैं और मैं आपको और डिटेल में समझाता हूँ। तो सात रुपये पाँच पैसे और four ninety nine point two five, ठीक है। तो इसको एक काम करते हैं, इसको करते हैं पाँच लॉट four ninety nine point two five इतने में लिया है, इसको करते हैं मॉडिफाई, और ये वाला है सात रुपये पाँच पैसे में, जो मैंने इंश्योरेंस प्रीमियम जो पाँच रुपये पैंतालीस पैसे चल रही है, इसको मैंने सात रुपये पाँच पैसे में ख़रीदा है और मैंने पाँच लॉट ही लिए हैं, दोनों की क्वांटिटी सेम ली है, इसको मॉडिफाई कर दिया है। अब आप देख रहे हो क्या बोल रहा है, अब ये बोल रहा है कि आपका जो मैक्सिमम लॉस होगा, समझना, वो पचास हजार रुपये होगा। मैक्सिमम लॉस मतलब कहाँ तक का लॉस, पचास हजार का जो लॉस आएगा वो कहाँ पर आएगा, ठीक है। वो मैक्सिमम लॉस आएगा कि कितना भी नीचे चले जाए आपको सिर्फ पचास हजार चार, पचास हजार चार सौ का लॉस होगा, ठीक है। प्रॉफिट कितने का होगा, प्रॉफिट कितना भी हो सकता है, this undefined profit. Break even का क्या मतलब है, ब्रेक इवन का मतलब ये है, समझना इधर कि ये देखना, ये ध्यान से समझना नहीं तो ये सर के ऊपर से चला जाएगा, ठीक है। पाँच सौ रुपये में मैंने फ्यूचर में एंट्री करी है four ninety nine point two five, इसको पाँच सौ मान लो, ठीक है। मैंने सात रुपये तो प्रीमियम पे कर दिए, ये डूबत खाता है, अभी पैसा वापस नहीं मिलेगा मेरे को। ये सात रुपए अगर स्टॉक यहीं का यहीं खड़ा रहेगा तो भी ये सात जीरो हो जाएगा। देखो सात का पांच हुआ ना आज, आज सात का पांच हुआ, आप देख रहे हो दो हजार रुपए का लॉस दिखा रहा है मेरे को, ठीक है, तो उसी के कारण दिखा रहा है। नाउ प्लीज अंडरस्टैंड, ये पांच का सात हो जाएगा। मैंने पांच सौ रुपए में शेयर लिया है, सात रुपए मैंने इंश्योरेंस प्रीमियम दी है, वो मेरा डूबत खाता है। तो मैंने इफेक्टिवली जो मेरा फ्यूचर मैंने खरीदा है वो तो मैंने फाइव हंड्रेड एंड सेवन रुपीज में ही खरीदा है ना, अलॉन्ग विथ इंश्योरेंस। अगर आप एक सिंपल फ्यूचर बोलो बिना इंश्योरेंस का तो वो पांच सौ रुपए में बाजार में अवेलेबल है। अगर आपको इंश्योरेंस वाला फ्यूचर चाहिए तो वो सात रुपए की आपको एडिशनल प्रीमियम देनी पड़ेगी, लाइक एप्पल केयर, लाइक जो आप वारंटी एडिशनल परचेस करते हो, ठीक है, कि आप सात रुपए एडिशनल दो और आपका जो लॉस होगा वो हम मिनिमाइज कर देंगे, फ्रीज कर देंगे। तो हमारे लिए प्रॉफिट बनना कब शुरू होगा पता है? जब ये पांच सौ रुपए से स्टॉक बढ़े, पूरी प्रीमियम रिकवर हो जाए जो हमने पे करी है, उसके बाद मेरे को प्रॉफिट बनना शुरू होगा। तो मैंने खरीदा कितने में? पांच सौ रुपए में। मैंने प्रीमियम कितनी पे करी है? सात रुपए की प्रीमियम पे करी है, सेवन रुपीज की प्रीमियम पे करी है। तो मेरा प्रॉफिट कब बनना शुरू होगा पता है? जब पांच सौ से बढ़ेगा, पांच सौ सात तक जाएगा और पांच सौ सात के बाद जाके और ऊपर जाएगा। तो मेरा ब्रेक इवन क्या हुआ इस चीज के लिए? Five hundred and seven rupees is my break even.
ये स्टॉक जब तक 507 रुपए से ऊपर नहीं जाएगा, समझना, तब तक क्या प्रॉफिट बनेगा, नहीं बनेगा। मैं क्या आपको दिखाऊं कि इस स्ट्रैटेजी में सुबह कितना प्रॉफिट था, आपको देखना है। अपन दोनों के चार्ट ओपन करते हैं और दोनों के चार्ट से आपको अभी आपको 3600 का नुकसान दिख रहा है। At one point of time we were in profit in this strategy. I will tell you how. देखो आज का मैक्सिमम हाई क्या है, आज का इसका मैक्सिमम हाई है 504, 504 रुपए का इसने मैक्सिमम हाई बनाया है, ठीक है। तो और इसका मैक्सिमम हाई क्या है, उसी टाइम पर इसका मैक्सिमम हाई है छह रुपये तीस पैसे, ठीक है। अब बिल्कुल ध्यान से समझना आप, देखो ब्रो 499 वाला 504 रुपये हो गया, ठीक है। मैं कैलकुलेटर ओपन करता हूं तो आपको समझ में आएगा सुबह क्या पोजीशन थी, ठीक है। 499 वाला जो स्टॉक था वो 504 रुपये हो गया, मतलब मुझे 5 रुपीस का प्रॉफिट हुआ। कितने स्टॉक्स थे मेरे पास, 8000, तो 40,000 का मेरे को प्रॉफिट हुआ टोटल, ठीक है। इसके अगेंस्ट में जो मैंने सात रुपये पांच पैसे वाला ऑप्शन ले रखा है, ठीक है, उसकी वैल्यू कितनी थी हाईएस्ट, 6.34। देखो दोनों लगभग सेम टाइम ही थी, एक बार चेक कर लेते हैं। ये वाला दस बज के दस मिनट पर है और ये वाले को भी दस बज के दस मिनट कर दो, यहाँ पर three point nine three, three point nine three, ठीक है। तो ये चालीस हजार मैंने इससे कमाया, सात रुपये पाँच पैसे माइनस थ्री पॉइंट नाइन थ्री, तीन रुपये का नुकसान था मेरे को आठ हजार शेयर पे, तो चौबीस हजार नौ सौ साठ रुपये का लॉस था मुझे इंश्योरेंस प्रीमियम पे, समझ रहे हो, जो मैंने पुट लिया था उसमें लॉस था। चालीस हजार का प्रॉफिट, चालीस हजार का profit minus twenty four nine sixty का लॉस, टोटल पंद्रह हजार का नेट प्रॉफिट। सर मेरे को अभी भी समझ नहीं आया, तो क्या आप बोल रहे हो कि यहां पर आपको नेट प्रॉफिट 15,000 दिख रहा था? यस, लेकिन अगर आप ये पुट नहीं खरीदते तो आपको तो चालीस हजार दिखता ना, दिखता, लेकिन रात को नींद नहीं आती ना, आप समझ नहीं रहे हो, मैं वही तो समझाने की कोशिश कर रहा हूं। दिखता जरूर, लेकिन मैं सुबह सवा नौ बजे मार्केट में टिका रहता। आज पता है जब ये पोजीशन मैंने ली, कल की पोजीशन ली हुई है, पोजीशन ली, उसके बाद आराम से मैं गया जिम विम करा, 11 बजे मैंने मार्केट ओपन करके देखा, क्योंकि मेरे को पता है लॉस होना ही नहीं है उसमें। लॉस कितना होगा, मैक्सिमम लॉस जो है वो दिमाग में डिफाइंड है कि अगर आपका लॉस होगा, मान लो गिर जाए 20% नीचे, तो 50,000 का नुकसान है बच्चों को पढ़ाने के लिए, और क्या है इससे ज़्यादा। अब यही है नेट नेट, ठीक है। तो आई होप आपको तो ये जो हमने करा है, ये जो हमने बनाई है, ये स्ट्रैटेजी होती है। This is just one of the strategies, a very basic, very minimal strategy. Don't worry, अपन इसको और डेप्थ में समझेंगे और पढ़ेंगे, उसकी टेंशन आप लोग मत लो, ठीक है।
क्या आपको स्ट्रैटेजी का मतलब समझ में आया? अब मैं आपको सीधे लेके चलता हूँ अपने फ्यूचर्स जो जो हमने ऑलरेडी कवर किया हुआ है। देखो यार, थोड़ी मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी। आपको चाहिए कि मैं चांदी की चम्मच से हलवा खिला दूं बिल्कुल बिठा के आपको गोदी में, तो वो तो होने नहीं वाला है, ठीक है। तो सबसे पहला है इसमें 5.1 की फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स को कैसे यूज करा जाता है हेजिंग के लिए, स्पेकुलेशन के लिए और आर्बिट्राज के लिए। तो long hedge using futures, imagine करो कि अपने को 1500 शेयर खरीदने एबीसी लिमिटेड कंपनी के, जो अभी 455 पर है, है ना। बट अपने पास अभी खरीदने के लिए पैसा नहीं है क्योंकि अपनी एक एफडी है जो आज से एक महीने बाद मैच्योर हो रही है, ठीक है। और इस दौरान अपने को ये डर लग रहा है कि अरे कहीं ये 455 से प्राइस बढ़ ना जाए। तो आप लॉन्ग हेज कैसे करोगे? आपके पास क्या सिचुएशन है देखना इधर, करंट सिचुएशन क्या है। करंट सिचुएशन है कि मेरे पास 445 के शेयर्स हैं, 445 करंट मार्केट प्राइस है। हमारा प्लान है 1500 शेयर खरीदने का 20 जून को, ठीक है। हमने क्या करा, लॉन्ग पोजीशन ले ली फ्यूचर्स में, ठीक है, जो एक्सपायर हो रहे 29 जून को, और हमने ये फ्यूचर पोजीशन ली 457.30 रुपीस में। 455 अभी चल रहा है, स्पॉट प्राइस है, फ्यूचर प्राइस मेरा बढ़ा हुआ है। वो क्यों बढ़ा हुआ है वो आपको पता है, कॉस्ट ऑफ कैरी के कारण बढ़ जाता है फ्यूचर, ठीक है, इंटरेस्ट रेट के कारण बढ़ जाता है फ्यूचर। और फ्यूचर का लॉट साइज भी 1500 ही है, जितनी शेयर अपने को एक 20 दिन बाद खरीदने हैं या एक महीने बाद खरीदने, लगभग उतना ही अपने पास अमाउंट अवेलेबल है। तो अपन क्या करेंगे, अपन एक लॉट फ्यूचर खरीद लेंगे, जिससे मेरा जो प्राइस होगा वो प्राइस 457.30 पे लॉक हो जाएगा। अब जब मैंने फ्यूचर खरीदा है 457.30 का, ठीक है, अब मान लो स्टॉक प्राइस बढ़ गया, 520 रुपये हो गया 20 जून को, जिस दिन मुझे खरीदना था। तो हम क्या करेंगे पता है, हम बाजार में जाएंगे, 520 रुपए के 1500 शेयर खरीद लेंगे। कितने का पड़ा 1500 शेयर 520 का अपने को seven lakh eighty thousand rupees का कैश में, जो एफडी टूटी मेरी, ठीक है। और जो मैंने 457.30 पे फ्यूचर लेके रखा था, वो फ्यूचर की वैल्यू बढ़ के कितनी हो गई है, 521.20। तो उसमें भी मेरे को फायदा हुआ ना, कितना फायदा हुआ उसमें, 95,850। देखना, मैंने कैश मार्केट में खर्चा करा सेवन लाख एटी थाउजेंड, मुझे गेन्स हुए फ्यूचर से 95,850, तो मेरा जो नेट खर्चा हुआ वो हुआ 684,150। तो इसका मतलब मेरी कॉस्ट ऑफ पर शेयर कितनी हुई, 456.20, 456.10। क्या मैं यही चाह रहा था? क्या मैं बिल्कुल यही चाह रहा था कि मेरी इससे ज्यादा कॉस्ट नहीं बढ़नी चाहिए? Are you getting my point? ये चीज समझ में आ रही है आपको? दूसरा केस ले लो, मान लो प्राइस डिक्रीज हो गया, समझना आप। अब प्राइस क्या हुआ, तीन सौ नब्बे रुपये हो गया बीस जून को गिर के। तो हमने पंद्रह सौ शेयर बाय करे तीन सौ नब्बे रुपये के भाव पे, तो कितने पड़ा अपने को, five lakh eighty five thousand, ये हमारी जेब से गया। फिर मैंने जो four nine fifty seven point three zero पे फ्यूचर बाय करके रखा था उसकी भी वैल्यू कम होके थ्री नाइनटी वन हो गई, तो मेरे को नुकसान हो गया निन्यानवे हजार रुपए का। देखना, तो पांच लाख पिचासी हजार रुपए तो मैंने five lakh eighty five thousand rupees तो मैंने कैश मार्केट में पे करे, ठीक है, to buy fifteen hundred shares in spot on twenty of June. और ये जो लॉस हुआ है ये भी मैंने पे ऑफ करा, तो मेरा टोटल कॉस्ट कितना आया, six eighty four three hundred. जब ये six eighty four three hundred को मैं पंद्रह सौ शेयर से डिवाइड करूंगा तो मेरी पर शेयर कॉस्ट कितनी आ गई, four fifty six point two zero exactly, लगभग यही। आप समझ रहे हो, हेज हो गया ना मेरा, मेरा अब उससे ज्यादा कॉस्ट नहीं आएगी। Are you getting my point? समझ में आ रहा है आपको? ये जो स्ट्रैटेजी होती है इसको लॉन्ग हेज बोलते हैं। कि आपने क्या करा, आपने फ्यूचर्स को सिर्फ अगर आपने फ्यूचर खरीदा है दैट इज लॉन्ग हेज। अब भाई मैं इसमें टाइम क्यों वेस्ट करूं, ये तो सिंपल प्लेन फ्यूचर का पे ऑफ चार्ट है। अच्छा एक बात ध्यान रखना, आप समझ लो, अगर आपको फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस वाकई में ऐसा लग रहा है कि नहीं मुझे तो इसमें बड़ा करियर बनाना है, मुझे तो सीखना है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस आगे, है ना, तो यार बॉस एक चीज आप ये समझ लेना दैट आपको पे ऑफ ग्राफ से दोस्ती करनी पड़ेगी, ठीक है। पे ऑफ ग्राफ से दोस्ती करना पड़ेगी मतलब आपको है ना हर चीज को पे ऑफ ग्राफ में डाल के देखना पड़ेगा। आपके दिमाग में ये चलना चाहिए कि भैया जब तक मैं पे ऑफ ग्राफ में कोई चीज नहीं डालूंगा मेरे को समझ में नहीं आएगी and I will not be able to do anything. हमेशा पे ऑफ ग्राफ एकदम आपका टिप पे होना चाहिए, ठीक है। दूसरा देखिए, short hedge using stock future. आप क्या कर रहे हैं समझिए, यहां पर you are planning to sell twelve hundred shares of P Q R limited. दस जुलाई को आपको शेयर करना है, सेल करना है शेयर्स। क्यों सेल करना है? क्योंकि आपको एक पर्सनल लोन चुकाना है, तो आपको बारह सौ शेयर बेच के जो अमाउंट आएगा उससे पर्सनल लोन चुकाना है, ठीक है। आज है दस मई, आपको दस जुलाई को करना है, दो महीने के बाद, ठीक है। तो करंटली जो शेयर है वो सोलह सौ नब्बे पे ट्रेड कर रहा है। आपकी फट गई, आपको लगा दो महीने में कहीं मार्केट ना गिर जाए, ठीक है, वो मार्केट गिर गया, ये सोलह सौ वाला शेयर अगर बारह सौ आ गया तो जो मैं बारह सौ शेयर बेचूंगा उससे मेरा पर्सनल लोन तो पे ऑफ नहीं हो पाएगा, तो मुझे किसी भी तरह से फ्यूचर का प्राइस लॉक करना है। फिर आपने देखा कि जो जुलाई का फ्यूचर चल रहा है पी क्यू आर का, वो सत्रह सौ छह रुपये चल रहा है। देखो सोलह सौ नब्बे स्पॉट प्राइस है, सत्रह सौ छह रुपये जुलाई का फ्यूचर चल रहा है, दो महीने आगे का। तो जब दो महीने बाद का मेरे को प्राइस अभी मिल रहा है लॉक में, तो कॉस्ट ऑफ कैरी भी तो ज्यादा होगी ना उसकी, ठीक है। हमें डर है कि कहीं प्राइस ड्रॉप ना हो जाए। अब इस रिस्क को अपन कैसे हेज करेंगे, देखिए इधर दो मिनट समझिए। Current price of P Q R limited सोलह सौ नब्बे, हमें बेचना है बारह सौ शेयर जुलाई दस को, ठीक है। जुलाई का जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है पी क्यू आर लिमिटेड का वो सत्रह सौ छह रुपये, ठीक है।
Lot size of future contract वो 600 शेयर है लॉट साइज, ठीक है। तो 1200 शेयर्स को हेज करने के लिए मुझे दो कॉन्ट्रैक्ट सेल करने पड़ेंगे आज ही फ्यूचर के। अगर मैं आज दो कॉन्ट्रैक्ट सेल कर देता हूं फ्यूचर के, तो मैं क्या बोल रहा हूं पता है, मैंने ये 1706 का प्राइस लॉक कर दिया है बॉस। अब अगर 1706 से नीचे जाता, ऊपर जाता है शेयर, से फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि मुझे तो बेचना है, ठीक है, सॉरी 1700 नीचे जाता है तो आप मेरे को प्रॉफिट दोगे, आई वाज लाइक ओके, ठीक है। तो हमने क्या करा, दो सेल शेयर्स, दो लॉट सेल करे 1706 के भाव के। अब क्या हुआ, स्टॉक का प्राइस एक्चुअल में गिर गया, जो डर था वो हो गया, जिसके लिए अपन ने हेजिंग लिया था वो चीज हो गई, प्राइस 1440 रुपये हो गया, ठीक है, 1706 जो था, सिक्स सेवनटीन हंड्रेड सिक्स जो था। तो मैंने क्या करा, 1200 शेयर्स खरीदे 1440 रुपीज के भाव के, टेंथ ऑफ जुलाई को, ठीक है, सत्रह लाख बीस अट्ठाईस हजार रुपये टोटल लग गए। जो फ्यूचर था मेरा 1706 का, वो गिर के 1441 हो गया। अब सिंस मैंने फ्यूचर सेल करा था तो 1706 के नीचे जो भी गिरा है उसका जो डिफरेंस है वो मेरा प्रॉफिट है, तो मेरे को 3,18,000 का प्रॉफिट हो गया। समझना, मुझे मिला 1728 शेयर्स बेच के, उसमें प्रॉफिट मैंने ऐड करा तेरह लाख तीन लाख अट्ठारह हजार का, तो मेरे को टोटल मिला 20,46,000। इस 20,46,000 को अगर मैं 1200 से बेचता हूँ तो मेरा जो इफेक्टिव सेलिंग प्राइस पर शेयर आया है that is 1705। It is very very easy. This entire thing is written in most simplest manner possible. आप लोग मुझे अभी तक बताओ आपको नोट्स कैसे लग रहे हैं, प्लीज 2 मिनट हॉल्ट करो, मेरे लिए रिस्पेक्ट करो और आप कमेंट में लिख के मुझे बताओ कि नोट्स कैसे लग रहे हैं। मैंने आपको बताया पहले भी, मैं एक कमेंट पढ़ता हूँ, ठीक है। आप प्लीज मुझे बताइए नोट्स कैसे लग रहे हैं। अगर उल्टा हो गया तो, अगर फ्यूचर प्राइस, अगर स्टॉक प्राइस बढ़ गया तो कोई बात नहीं, बढ़ गया तो बहुत बढ़िया, चांदी चांदी है, अपन ने तो इंश्योरेंस खरीद रखा है ना, फ्यूचर का प्राइस तो अपन ने पहले ही लॉक करा है, फ्यूचर में कुछ भी हो जाए, समझना, फ्यूचर में कुछ भी हो जाए, 1705 अगर स्टॉक बढ़ा है तो इफेक्टिव सेलिंग प्राइस आ रही है, अगर स्टॉक गिरा है तो भी इफेक्टिव सेलिंग प्राइस 1704 रुपए आ रही है। डेफिनेटली 1-2 रुपए ऊपर नीचे होता है, ठीक है। अब ध्यान से समझना जरा। अब ये बोल रहा है कि चलो ठीक है, आपके पास अभी तक क्या था, आपके पास अभी तक एबीसी लिमिटेड के शेयर्स थे जो आपको खरीदने थे, या पीक्यूआर लिमिटेड के शेयर्स थे जो आपको बेचने थे, ठीक है। तो इस केस के अंदर आपने एटलीस्ट ये करा कि आपके पास पीक्यूआर लिमिटेड का स्टॉक ऑप्शन अवेलेबल था, ठीक है, फ्यूचर्स अवेलेबल था, तो आपने खरीद बेच के उसको हेज कर दिया। सर मैंने तो 1 करोड़ रुपया डाला हुआ है से फॉर एग्जाम्पल, और मैंने मल्टीपल स्टॉक्स में डाला हुआ है। अब है ना, मुझे मेरा पोर्टफोलियो ही हेज करना है पूरा, समझ रहे हो आप? मुझे मेरा पोर्टफोलियो ही हेज करना है पूरा का पूरा, तो मैं उस पोर्टफोलियो को हेज कैसे करूंगा? आपको ये चीज समझ में आ रही है यहां पर क्या हो रहा है? We need to hedge a portfolio through index future. मेरे पास 90 लाख रुपए का इस समय पोर्टफोलियो है, 90 लाख का पोर्टफोलियो है। इस 90 लाख के पोर्टफोलियो में क्या मल्टीपल स्टॉक्स हैं? क्या मल्टीपल स्टॉक्स हैं? बहुत सारे स्टॉक्स हैं। क्या सबके फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस मार्केट में अवेलेबल होंगे? बिल्कुल भी नहीं, सबके फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस तो मार्केट में अवेलेबल नहीं होंगे, ठीक है। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पर मैं क्या करूं? क्या मैं हेजिंग नहीं कर सकता? बिल्कुल कर सकते हो। कैसे हेज करूंगा? निफ्टी फ्यूचर से हेज करोगे। भाई आपका पोर्टफोलियो कब गिरेगा? आपका पोर्टफोलियो गिरेगा जब आपका प्राइस, जब आपका इंडेक्स निफ्टी मार्केट नीचे गिर जाएगा, मार्केट के सेंटिमेंट नेगेटिव हो जाएंगे। तो अगर मैं मेरे पोर्टफोलियो के बराबर का अमाउंट, समझना मेरी बात ध्यान से, यहाँ ट्रिक है ब्रो, तो सर मैं क्या करूं? क्या मैं 90 लाख रुपए के फ्यूचर्स बेच के बैठ जाऊं क्या आज ही? ध्यान से समझना। एंड we are, मैं एक बात फिर आपको बता देता हूं, हम जो भी पढ़ रहे हैं ये है practical, but this is just the one baby step of entire theory. आपको अगर लग रहा है कि जो मैं आपको सिखा रहा हूं उसको करके आप अपना पोर्टफोलियो हेज कर लोगे, आपको ऐसा लगता है इतना आसान होती चीजें, चीजें इतनी आसान होती है क्या मार्केट में कि NISM 8 की बुक खोली, वर्कबुक, और उसमें जो पोर्टफोलियो हेजिंग की मेथड लिखी है वो अपने अप्लाई कर दी, पोर्टफोलियो हेज हो गया अपना। तो फिर लोग फंड मैनेजर्स को पैसा क्यों देते हैं? अगर this is just a first step ना, तो please don't try this at home, this is very dangerous. यहाँ देखिए प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है, ठीक है। तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है कि आपको ऐसा लग रहा है कि मार्केट में क्रैश आएगा अगले महीने, नेक्स्ट मंथ ना। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो अपना पोर्टफोलियो बेच दो पूरा का पूरा, ठीक है, बट आपको लगता है ये चीज़ सही होगी क्योंकि आपने तो पोर्टफोलियो लॉन्ग टर्म के हिसाब से बनाया है। या फिर दूसरा ऑप्शन है कि उसको इंडेक्स के साथ हेज करो। इंडेक्स के साथ हेज कैसे करेंगे समझना। मेरे पास 90 लाख का पोर्टफोलियो है, अगर मार्केट ऊपर जा रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि next month market will go up, तो मैं हेज ही क्यों करूँगा? सबसे बड़ी बात तो ये हो गई, ठीक है। अगर मुझे लग रहा है कि मार्केट नीचे जा रहा है और मुझे उससे प्रॉफिट नहीं कमाना है, समझना आप मेरी बात, हेजिंग का ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना नहीं होता, लॉस मिनिमाइज करना होता है। तो मुझे वो गिरे हुए मार्केट में ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरा लॉस हो जाए, ठीक है। हालांकि मैं शेयर बेचूंगा नहीं, बट मेरे को लग रहा है मार्केट गिरेगा, उससे मेरे को लॉस नहीं होना चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, हेज अगर मैं कर रहा हूँ इंडेक्स फ्यूचर से, तो मुझे ऐसा कुछ करना पड़ेगा कि मार्केट गिरे तो मेरा फायदा हो। तो मतलब मेरे को फ्यूचर को शॉर्ट करना पड़ेगा, पहले सेल करना पड़ेगा। What will do, ठीक है, will take a short position in index.
अपन इंडेक्स को बेच देंगे। तो अगर मार्केट गिरता है, ठीक है, और पोर्टफोलियो लॉस में चला जाता है, तो वो जो लॉस है वो ऑफसेट हो जाएगा जो गेन हमें होगा शॉर्ट पोजीशन से। अब प्रॉब्लम सिर्फ इतनी है कि अगर मेरा पोर्टफोलियो जो है, मान लीजिए वो पोर्टफोलियो की जो वैल्यू है वो इस समय 90 लैक्स का पोर्टफोलियो है मेरा, है ना, तो मैं कितने निफ्टी के फ्यूचर्स शॉर्ट करूं? This is my biggest worry. ठीक है, यहां पर एक फंडा आता है जिसको बोला जाता है बीटा। मैंने आपको पहले भी बोला था किसी एक सेशन में कि बीटा का एक बहुत डेप्थ में मैंने सेशन ले रखा है, यूट्यूब पे है वो अपने चैनल पे, आप देखिएगा जाके, मैं उसकी लिंक इसमें भी दे दूंगा, शायद पिछले वाले में दी नहीं थी, इसमें दे दूंगा। मैं देखूंगा बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना है। मान लो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आता है 1.3, जो कि मेरा है, एक्चुअल में मेरा पोर्टफोलियो का बीटा 1.3 है। ठीक है सर, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर मार्केट 10% गिरता है, समझना, तो मेरा पोर्टफोलियो वन तेरह परसेंट गिरेगा। आप समझ रहे हो, मार्केट में जो भी गिरावट या तेजी आएगी मेरा पोर्टफोलियो हमेशा उससे 30% ज़्यादा ही रहेगा। अगर मार्केट 20% गिरता है तो मेरा पोर्टफोलियो कितना परसेंट गिरेगा? 26%। अगर मार्केट 50% गिर जाता है तो मेरा पोर्टफोलियो कितना परसेंट गिरेगा? 65%। आपको समझ में आ रहा है ये चीज़? ये चीज़ समझ में आ रही है? तो अगर मेरे पास 90 लाख का पोर्टफोलियो है, ठीक है, समझना, अगर मार्केट गिरता है 1% से गिरता है, से फॉर एग्जाम्पल, या मार्केट पूरा गिर जाता है, तो मेरा पोर्टफोलियो कितना गिरावट आ सकती है मेरे पोर्टफोलियो में, इनटू 1.3। तो अगर मार्केट गिरेगा तो मेरे पोर्टफोलियो में ये गिरावट आएगी, तो मुझे इस अमाउंट को हेज करना है, मुझे 90 लैक्स को हेज नहीं करना है। अगर आपने 90 लाख के बराबर का निफ्टी में पोजीशन ले लिया, देखो दो तरीके हैं, समझना इधर, प्लीज अंडरस्टैंड, मान लीजिए आपका 90 लाख का पोर्टफोलियो है, है ना, आपको इसको हेज करना है। तो अभी निफ्टी कितना चल रहा है, से फॉर एग्जांपल निफ्टी इस समय चल रहा है 25,000, है ना, और 25 की क्वांटिटी है निफ्टी की, 25 का लॉट है निफ्टी का। तो निफ्टी का एक लॉट अगर मैं लेने जाता हूं तो मुझे कितने का पड़ता है, six lakh twenty five thousand rupees का। अब मेरा पोर्टफोलियो वैल्यू 90 लाख है, मेरे को कितनी quantity future lots to hedge कितने चाहिए, है ना। तो मैंने करा 90 डिवाइडेड बाय 625, तो वैल्यू आ गई 14.4, यानी इसको आप राउंड अबाउट कर दो 15 लॉट। इतने 15 लॉट आपको शॉर्ट करने पड़ेंगे निफ्टी के। पता है आपको ये मेथड गलत है। मान लीजिए ऐसा हो जाए कि निफ्टी जो है, मैं बता देता हूं कैसे गलत है। क्या होगा, आफ्टर 1 मंथ निफ्टी फॉल हुआ, निफ्टी 25,000 का जो निफ्टी था वो गिर के 20,000 पे आ गया। मतलब कितना परसेंट फॉल हुआ, 20% फॉल हो गया। ठीक है, समझना इधर। तो अगर निफ्टी 20% गिरा है, मार्केट 20% गिरा है, तो मेरा पोर्टफोलियो तो और ज़्यादा गिरा होगा, मेरा पोर्टफोलियो 26% गिरा होगा। आपको समझ में आ रही है बात मेरी? क्योंकि मेरा पोर्टफोलियो तो हमेशा मार्केट से 30% और ज़्यादा गिरता है। तो अगर मार्केट में पोर्टफोलियो 20%, मेरा मार्केट 20% गिरा है तो मेरा पोर्टफोलियो तो 26% गिरा होगा। Are you getting my point? समझ में आ रही है चीज़? तो मेरे पोर्टफोलियो में कितने की गिरावट आई? Portfolio loss 90 lakh into 26%, 23.4 lakh का मेरा नुकसान हुआ क्योंकि पोर्टफोलियो की वैल्यू कम हो गई मार्केट के गिरने से, है ना। मेरे फ्यूचर्स का प्रॉफिट कितना हुआ, फ्यूचर्स का प्रॉफिट कितना हुआ समझना। मैंने 25 लॉट ले रखे थे, है ना, सॉरी मैंने 15 लॉट ले रखे थे, ठीक है। तो 25,000 माइनस ट्वेंटी के, ये तो हो गया एक का, इंटू 25, ये हो गया एक लॉट इंटू 15, समझ रहे हो आप? यही होगा। अरे पच्चीस हजार से गिर के बीस हजार आई तो मेरे को एक निफ्टी की एक यूनिट पे पांच हजार मिले, ठीक है। एक लॉट में कितनी यूनिट होती है? पच्चीस यूनिट। और मैंने कितने लॉट शॉर्ट करे थे निफ्टी के? पंद्रह लॉट शॉर्ट करे थे। पांच हजार इंटू पच्चीस इंटू पंद्रह, आपका जो प्रॉफिट हुआ वो प्रॉफिट हुआ एटीन पॉइंट सेवन फाइव लैक्स। आपको समझ में आ रहा है क्या हो रहा है? अनहेज्ड, अनहेज्ड लॉस कितना हुआ? फोर पॉइंट सिक्स फाइव लाख। आप देख पा रहे हो कि आपने अपने पोर्टफोलियो को अंडर हेज करके रखा हुआ है। ये गलत तरीका है। मैं इस पे ना एक लाइन खींचता हूं, ये आप लोग नोट कीजिए, आपको मिलेगा नहीं ये वाला शीट, है ना, आपको नॉर्मल नोट्स मिलेंगे। ये गलत तरीका है, this is a wrong way of doing it. Sir तो राइट तरीका क्या है? नाइन्टी लाख का पोर्टफोलियो, ठीक है, बीटा कितना है? वन पॉइंट थ्री, तो मेरा टोटल एक्सपोजर कितना होगा? Into one point three, ninety lakh into nine three जा twenty seven, ninety lakh into one point three, तो मेरा टोटल पोर्टफोलियो कितना होगा? Hundred and seventeen lakhs will be my total exposure, ठीक है। निफ्टी कितना चल रहा है आज? छह लाख पच्चीस हजार रुपये का एक लॉट, वही पच्चीस हजार का लॉट है, पच्चीस हजार की निफ्टी है, पच्चीस का लॉट चल रहा है, ठीक है। तो टोटल लॉट्स मुझे कितने करने पड़ेंगे? One one seven divided by six point two five, close to nineteen lots. अब देखिए आप क्या होता है, सिचुएशन अपन थोड़ी सी घुमा देते हैं फिर से। सेम वही वही फंडा जो पिछली बार अपन ने देखा। मार्केट है ना, मार्केट टूट जाता है, कितना परसेंट टूटता है मार्केट? वही बीस परसेंट टूटता है, तो मेरा पोर्टफोलियो का लॉस तो छब्बीस परसेंट रहेगा, ठीक है। After one month portfolio loss कितना था पहले? ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर, ठीक है। फ्यूचर्स में गेन कितना हो रहा है वो चेक करना है बस। देखो इधर पच्चीस के का बीस के हुआ, पाँच हज़ार का गेन एक यूनिट पे, पच्चीस यूनिट का एक लॉट, मैंने उन्नीस लॉट शॉर्ट करे, ट्वेंटी थ्री पॉइंट सेवन फाइव का प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट अगर आपको देखना है तो पैंतीस हज़ार का net profit, which is nothing as compare to your ninety thousand का पोर्टफोलियो। आपको समझ में आ रहा है? तो मुझे है ना एक, मुझे एक हेज रेशियो की रिक्वायरमेंट होगी।
Hedge ratio helps you to determine how many index future contract you need to sell to hedge your portfolio. जो मैंने ये करके बताया है आपको एग्जैक्टली यही है हेज रेशियो। ये जो अपन ने करा है ना, ये हेज रेशियो है। ये जो अपन ने करा है ये हेज रेशियो है, ठीक है। क्या है हेज रेशियो? देखिए, पोर्टफोलियो की value which is 90 lakh rupees multiplied by portfolio का बीटा। तो ये जो आता है मेरा, ये जो आता है this is my total exposure, और नीचे वाला जो है ये है value of one lot of Nifty. तो मुझे पता चलता है कि मुझे निफ्टी के कितने लॉट शॉर्ट करने हैं, ठीक है। डेफिनेटली यहाँ निफ्टी की वैल्यू अलग है, हमने जो ली थी वो अलग वैल्यू थी, इसलिए नंबर ऑफ क्वांटिटीज अलग आई है। बट मैं चाहता हूँ कि एक बार आप ये पूरा गो थ्रू करना, आप ये पूरा पढ़ना, इस वाले एग्जाम्पल को अच्छे से पढ़ना, ठीक है। फिर using futures for trading and speculation, ठीक है। अब क्या है ना, अब हमें हेजिंग नहीं करना है। अब मेरा अब मेरा जो ऑब्जेक्टिव है that is not to safeguard my losses but to make money by trading futures. अब मेरे को फ्यूचर ट्रेड करके पैसा बनाना है, ठीक है। मान लीजिए मेरा व्यू जो है वो बुलिश है, मुझे लग रहा है कि आईटीसी का प्राइस यहाँ से ऊपर जाएगा, तो जब आईटीसी का प्राइस ऊपर जाएगा तो मैं आईटीसी के फ्यूचर को खरीदूंगा। जब मुझे लग रहा है कि आईटीसी का प्राइस यहाँ से नीचे जाएगा तो मैं आईटीसी के फ्यूचर को आज बेच दूंगा ज़्यादा प्राइस में, और जब फ्यूचर में वो नीचे जाएगा तो वापस खरीद लूंगा। समझ रहे हो आप? ठीक है। दो ऑप्शन होते हैं अपने पास। अगर लग रहा है आईटीसी का प्राइस ऊपर जाएगा तो डायरेक्टली आईटीसी का स्टॉक खरीद लो या आईटीसी का फ्यूचर खरीदो। अगर मैं आईटीसी का स्टॉक खरीदता हूं तो क्या मेरे को पैसे, मेरी रिक्वायरमेंट बहुत बड़ी हो जाएगी क्या पैसे की? समझ रहे हो? मेरी money requirement would be huge. Are you getting my point? आपकी पैसे की रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी, तो मेरे पास इतना पैसा तो है नहीं। आप देखो, अगर ये तेरह सौ का लॉट मैं खरीदता हूँ, तेरह सौ रुपये का प्राइस है और साढ़े आठ सौ का लॉट है, तो मेरे को पूरे पैसे देने ग्यारह लाख पाँच हजार रुपये। जबकि अगर मैं फ्यूचर्स में पोजीशन बनाता हूँ तो मेरे को दो लाख बीस हजार देने, ये तो अपन कई बार पढ़ चुके हैं अभी तक, ठीक है। एक हफ्ते के बाद मान लीजिए पोजीशन आपके फेवर में रही, ठीक है। देखो भाई, सिंपल सी बात है, आज अगर आपको आईटीसी के सोलह सौ शेयर खरीदने हैं तो पाँच सौ रुपये का एक शेयर है, आपको आठ लाख रुपए देने हैं, ठीक है। वहीं पर अगर आप आईटीसी का फ्यूचर खरीदते हो तो आपको सिर्फ डेढ़ लाख रुपए देने हैं। मान लो पाँच सौ वाला शेयर बढ़ के पाँच सौ दस रुपये हुआ, तो आपने सोलह सौ शेयर पे सोलह हज़ार रुपये कमा लिए, ठीक है। अगर आपने वो शेयर कैश में खरीदे तो आपने आठ लाख रुपए लगाए और आपने सोलह हज़ार रुपये कमाए, क्योंकि दस रुपये बढ़ा है शेयर प्राइस, ठीक है। तो आठ लाख रुपए लगा के अगर आप सोलह हज़ार रुपये कमा रहे हो, that is zero point five percent of your total profit, ठीक है सर, समझ गया, ठीक है, सॉरी दो परसेंट, ठीक है सर। लेकिन वहीं पर अगर आप डेढ़ लाख कमा के सोलह हज़ार कमा रहे हो, डेढ़ लाख लगा के सोलह हज़ार कमा रहे हो, that is close to seven percent, eight percent. तो हमेशा फ्यूचर्स पे आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि फ्यूचर को खरीदने के लिए अमाउंट जो लगता है, मार्जिन अमाउंट, वो कम होता है। आपको वो आठ लाख रुपए का माल उठाने दे रहा है, सोलह सौ शेयर उठाने दे रहा है सिर्फ सवा लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए देके। यहां पर उल्टा हो जाता है, जब लॉस होगा तो फ्यूचर में जबरदस्त लॉस होगा और आप बच जाओगे प्रॉफिट में। मैं फिर बता रहा हूं, दस में से नौ लोग डेरिवेटिव में लॉस करते हैं, सेबी चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है, ठीक है। इतनी सी बात है बस। I hope ये आपको समझ में आया। यहां तक का क्या आपको पूरा समझ में आया है? कुछ भी नहीं है, आप चाहो तो इसको रोक के पढ़ लेना, पूरा धीरे धीरे करके पढ़ लेना। अगले सेशन में मैं आपको अच्छे से करके बताऊंगा। अब थोड़ा है ना ऑप्स्ट्रा ओपन करना शुरू करो और ऑप्स्ट्रा ओपन करके चीज़ों को सही से देखना शुरू करो, ठीक है। हम इसको कंटिन्यू करते हैं, मैं मिलता हूं आपसे अगले सेशन में। तब तक के लिए this is Parth Verma signing off.